नमस्कार दोस्तों, कबीरदास जी अंधविश्वास के खिलाफ थे। कहा जाता है कबीरदास के समय में समाज में एक अंधविश्वास था कि जिसकी मृत्यु काशी में होगी वो स्वर्ग जाएगा और जिसकी मगहर में होगी वो नरक। इस भ्रम को तोड़ने के लिए कबीर ने अपना सारा जीवन काशी में गुजारा, जबकि प्राण मगहर में त्यागे थे। कबीरदास जी ने अपने जीवन में समाज से पाखंड, अंधविश्वास को दूर करने की भरसक कोशिश की। अपनी रचनाओं में भी वो आडंबर और अंधविश्वास का विरोध करते रहे। यही कारण है कि आज भी संत कबीरदास जी को समाज सुधारक के रूप में जाना जाता है। कबीर साहिब की मान्यता थी कि कर्मों के अनुसार ही गति मिलती है। आइए सुनते हैं उनके बोले कुछ दोहे हिंदी में व्याख्या सहित। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं। सब अंधियारा मिट गया, दीपक देखा माही। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि जब मेरे अंदर अहंकार मैं था, तब मेरे हृदय में ईश्वर का वास नहीं था, और अब मेरे हृदय में ईश्वर का वास है तो मैं और अहंकार नहीं है। जब से मैंने गुरु रूपी दीपक को पाया है, तब से मेरे अंदर का अहंकार खत्म हो गया है। नहाए धोए होत क्या, जब मन का मैल न जाए, मीन सदा जल में रहे, धोए बास न जाए। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि आप कितना भी नहा धो लीजिए, लेकिन अगर आपका मन साफ नहीं है तो उस नहाने का क्या फ़ायदा। जैसे मछली हमेशा पानी में रहती है, लेकिन फिर भी वो साफ नहीं होती, मछली में हमेशा बदबू आती रहती है। प्रेम प्याला जो पिए, सिस दक्षिणा दे, लोभी शीश न दे सके, नाम प्रेम का ले। अर्थ सहित व्याख्या। जिसको ईश्वर प्रेम और भक्ति का प्रेम पाना है, उसे अपना शीश काम, क्रोध, भय, इच्छा को त्यागना होता है। लालची इंसान कभी अपना शीश काम, क्रोध, भय, इच्छा तो त्याग नहीं सकता, लेकिन प्रेम पाने की उम्मीद रखता है। कबीरा सोई पीर है, जो जाने पर पीर, जो पर पीर न जान ही, सो का पीर में पीर। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि जो इंसान दूसरे की पीड़ा और दुख को समझता है वही सज्जन पुरुष है, और जो दूसरे की पीड़ा ना ही समझ सके, ऐसे होने से क्या फ़ायदा।
कबीरा ते नर अंध है, गुरु को कहते और, हरि रूठे गुरु ठोर है, गुरु रूठे नहीं ठोर। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि वे लोग अंधे और मूर्ख हैं जो गुरु की महिमा को नहीं समझ पाते। अगर ईश्वर आपसे रूठ गया तो गुरु का सहारा है, लेकिन अगर गुरु आपसे रूठ गया तो दुनिया में कहीं आपका सहारा नहीं है। कबीर सुता क्या करे, जागी न जप मुरारी, एक दिन तू भी सोवेगा लंबे पांव पसारी। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि तू क्यों हमेशा सोया रहता है, जाग कर ईश्वर की भक्ति कर, नहीं तो एक दिन तू लंबे पैर पसार कर हमेशा के लिए सो जाएगा। नहीं शीतल है चंद्रमा, हिम नहीं शीतल होए, कबीर शीतल संत जन नाम स्नेही होए। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि चंद्रमा भी उतना शीतल नहीं है और हिम बर्फ भी उतना शीतल नहीं है जितना शीतल एक सज्जन पुरुष होता है। सज्जन पुरुष मन से शीतल और इस सभी से स्नेह करने वाले होते हैं। पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि लोग बड़ी से बड़ी पढ़ाई करते हैं, लेकिन कोई भी पढ़कर पंडित या विद्वान नहीं बन पाता। जो इंसान प्रेम का ढाई अक्षर पढ़ लेता है वही सबसे विद्वान होता है। राम बुलावा भेजिया दिया कबीरा रोए, जो सुख साधु संग में सो बैकुंठ न होए। अर्थ सहित व्याख्या। जब मृत्यु का समय नज़दीक आया और राम के दूतों का बुलावा आया तो कबीरदास जी रो पड़े, क्योंकि जो आनंद संत और सज्जनों की संगति में है उतना आनंद तो स्वर्ग में भी नहीं होगा। शीलवंत सबसे बड़ा, सब रतनन की खान, तीन लोक की संपदा रही शीत में आन। अर्थ सहित व्याख्या। शांत और शीतलता सबसे बड़ा गुण है और दुनिया के सभी रत्नों से सबसे महंगा है। जिसके पास शीलता है उसके पास मानो तीनों लोकों की संपत्ति है। माखी गुड़ में गड़ी रहे, पंख रहे लिपटाए, हाथ मैल और सर धुने, हाथ मले और सर धुने, लालच बुरी बलाए।
अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि मक्खी पहले तो गुड़ से लिपटी रहती है, अपने सारे पंख और मुंह गुड़ से चिपका लेती है, लेकिन जब उड़ने का प्रयास करती है तो उड़ नहीं पाती, तब उसे अफसोस होता है। ठीक वैसे ही इंसान भी सांसारिक सुखों से लिपटा पड़ा रहता है और अंत समय में अफसोस होता है। ज्ञान रतन का जतन कर माटी का संसार, हाय कबीरा फिर गया फीका है संसार। अर्थ सहित व्याख्या। कबीरदास जी कहते हैं कि ये संसार तो माटी का है, आपको ज्ञान पाने की कोशिश करनी चाहिए, नहीं तो मृत्यु के बाद जीवन और फिर जीवन के बाद मृत्यु, यही क्रम चलता रहेगा। आपका दिन शुभ हो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।